Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग देखेंगे Chapter 8। ओके, ये है structure and function of the living organism plants. तो इस चैप्टर का ये फोर्थ video lesson है। इसके पहले के जो video lesson है उसका लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। आज के इस video lesson में हम लोग जानेंगे फ्लावर्स के बारे में, ओके, और इसके डिफरेंट पार्ट्स क्या हैं और सीड्स है और इसके अलावा फ्रूट्स के भी बारे में हम लोग जानेंगे। तो आइए हम लोग देख लें कि फ्लावर्स के डिफरेंट पार्ट्स क्या-क्या हैं। तो ये अपना टॉपिक आ गया है, flower is the colourful and attractive part of plants. Okay, क्या कहा गया है? फ्लावर्स जो होते हैं ना वो कलरफुल पार्ट होते हैं प्लांट के, और ये अट्रैक्टिव है ना, अट्रैक्टिव कहने का मतलब हो रहा है कि आकर्षक, जो हम लोग हमको उसकी ओर खींचे। ओके, तो अट्रैक्टिव पार्ट्स है किसका? प्लांट का। तो इसके अलावा flowers however differ in their shape, size and colour and smell. तो अलग-अलग Plants जो हैं उसके फ्लावर के शेप, साइज, कलर और स्मेल अलग-अलग होते हैं। ओके, हम देख सकते हैं कि रोज़, रोज़ फ्लावर देखिए उसमें कितना स्मेल होता है, है ना, सेंट होता है, सेंटेड है। वहीं आप बात कीजिएगा हिबिस्कस फ्लावर की तो उसमें सेंट नहीं है। ओके, उस तरह से सेंट डिफर करता है, उसका शेप भी डिफर करता है, है ना। तो ये अलग-अलग फ्लावर्स में आप देख सकते हैं उसका सब शेप साइज डिफरेंट होता है। आइए हम थोड़ा सा यहाँ बात करेंगे पार्ट्स ऑफ अ फ्लावर। तो पार्ट्स ऑफ ए फ्लावर मतलब फ्लावर्स के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, है ना, कितने पार्ट्स में उसको बांटा गया है। तो a flower consist of several rings और ओल्स ऑफ स्ट्रक्चर्स। ओके, तो फ्लावर्स में अलग-अलग, अ, रिंग्स होते, सेवरल रिंग्स होते हैं जिसको हम लोग ओल्स भी कह रहे हैं, हाँ, स्ट्रक्चर का। दे आर ऑफ फॉलोइंग, ये कितने तरह के हैं ये देखिए। पहला तो हो गया सीपल्स, हाँ, और इसके अलावा है पीटल्स, फिर है हमारे पास, अ, स्टेमेंस। तो इस तरह से और भी पार्ट है, देखिए पिस्टिल हो गया, कार्पेल। तो आइए हम लोग वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। पहले हम लोग जानेंगे, आ, ये अपना सीपल के बारे में। ओके, तो these form the outer most ring, ये आउटर मोस्ट रिंग है, सबसे बाहर का रिंग है। जनरली ग्रीन इन कलर, और ये ग्रीन कलर होते हैं। They provide protection to the bud before it blooms. Okay, जो बर्ड होते हैं वो ब्लूम होने के पहले, है ना, उसको क्या करता है, प्रोटेक्शन देता है, यानी बर्ड को प्रोटेक्ट करके रखता है। कौन? सीपल। और ये जनरली किस कलर का होता है? ग्रीन इन कलर। तो यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। हम यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में ये जो स्ट्रक्चर दिखाया गया ये क्या है ना, मेरा सीपल है। ओके, और यहाँ पर ये देखिएगा ग्रीन पार्ट जो हमको दिख रहा है ये क्या कहलाता है, सीपल कहलाता है। तो ये बर्ड को प्रोटेक्ट करके रखता है। दूसरा है पीटल्स। ओके, तो पीटल्स क्या है? These form the second ring. ये क्या है ना, सेकेंड रिंग है। Generally brightly coloured and scented, ये ब्राइट कलर का होता है और सेंटेड मतलब इसमें सुगंध पाया जाता है। These attract insects that help in pollination. और ये क्या करता है ना, इंसेक्ट को अट्रैक्ट करता है। और इंसेक्ट क्या काम करता है तो पॉलिनेशन। ओके, पॉलिनेशन का काम करता है। पॉलिनेशन क्या होता है इसके बारे में हम लोग अभी देखेंगे आगे। हाँ, तो ये देखिए जो हम देख रहे हैं ना, जिसको ये है हमारा पीटल्स, इसको हम क्या कह रहे हैं ना, पीटल्स कह रहे हैं। ये कलरफुल है, ओके, और इसमें सेंट भी होता है, सेंटेड होता है। ये क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, है ना, इंसेक्ट को या किसी को भी ये अट्रैक्ट कर सकता है अपनी ओर। तो अब नेक्स्ट हम देखेंगे stamens. Okay, this form the third ring. ये क्या है ना, थर्ड रिंग बनाता है। And, and are the male parts of the flower, और फ्लावर का मेल पार्ट कहलाता है। ओके, मेल पार्ट फ्लावर्स में दो तरह के पार्ट होते हैं, फीमेल पार्ट और मेल पार्ट, उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे आगे। तो ये क्या है ना, स्टेमेन हमारे, आ, मेल पार्ट है फ्लावर के। Each stamen has a bag like structure called anther. तो जितने भी स्टेमेन है उसमें एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग कहते हैं anther. And a long tube like structure called filament. तो इसमें लॉन्ग ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम कह रहे हैं ना फिलामेंट। तो फिलामेंट क्या है और एंथर क्या है इसको हम समझ लेते हैं। आइए नेक्स्ट पेज में अपना डायग्राम दिया होगा, यहाँ पे हम देख सकते हैं ना, ये दिखाया गया है, ये पूरा पूरे फ्लावर को दिखाया गया है। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं टॉप लेयर पे, ये क्या है ना, एंथर है। ओके, और इसमें जो आप ये, आ, नीचे देख रहे हैं ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर इस तरह का, ये क्या है, ये है हमारा फिलामेंट। ओके, तो आइए हम इसके बारे में थोड़ा सा आगे बात कर लेंगे। पहले यहाँ थोड़ा देख लें कि क्या कुछ लिखा हुआ है। कॉल एंथर एंड फिलामेंट जान गए, फिलामेंट और एंथर दोनों के बारे में समझ गए। एंथर प्रोड्यूसेस पोलन ग्रेन्स। देखिए एंथर का यहाँ फंक्शन दिया हुआ है। एंथर क्या करता है, पोलन ग्रेन्स को प्रोड्यूस करता है, that take part in reproduction. और ये जो पोलन ग्रेन है ये क्या काम करता है, रिप्रोडक्शन में, हाँ, पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेट कर रहा होता है। पोलन ग्रेन क्या काम करता है, तो रिप्रोडक्शन का काम कर रहा है वो, take part in reproduction. Whereas filament provides support to the anther. और जो एंथर है उसको सपोर्ट कहाँ से मिल रहा होता है, तो उसको सपोर्ट मिलता है फिलामेंट से। तो फिलामेंट का काम क्या हो गया ना, सपोर्ट करना, किसको, एंथर को। चलिए ये तो हो गया। नेक्स्ट पेज पे हम देखेंगे पिस्टिल और कार्पेल। तो ये फोर्थ रिंग है, हाँ, this form the fourth ring, कौन, पिस्टिल और कार्पेल। आया पिस्टिल और, अ, carpel is the female part of the flower. और ये क्या है ना, फीमेल पार्ट हो गया फ्लावर का। It consist of three parts, इसमें थ्री पार्ट्स होते हैं मेनली। पहला तो होगा आपका stigma at the top, second हो गया स्टाइल एंड द मिडिल पार्ट में और ovary at the base. Okay, तो ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हो गए फ्लावर के, ये, ये फीमेल हो गया। और यहाँ पे हम देख लें एक तरफ ये जो फ्लावर का पूरा पार्ट दिखाया गया है, इसमें ये हमारे पास है कार्पेल और पिस्टिल जो कि है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, और राइट साइड हम यहाँ पे देख रहे हैं क्या, स्टेमेन, ये है हमारा मेल, फ्लावर का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। तो इसमें कितने हैं, टू है। आप देखिए स्टेमेन के टू पार्ट है, पहला एंथर और दूसरा फिलामेंट। और वहीं बात किया जाए कार्पेल का, तो कार्पेल में तीन है, स्टिग्मा है ना, स्टाइल एंड ओवरी। तो ये हो गए पार्ट्स लिखने के लिए आ सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कि कार्पेल के कितने पार्ट्स हैं और स्टेमन के कितने पार्ट्स हैं। तो कार्पेल के हमारे हो गए थ्री पार्ट्स और ये स्टेमन के हो गए टू पार्ट्स। ओके, अब यहाँ पे हम देखेंगे सभी को एक डायग्राम में दिखाया गया है। पहला तो है ये सबसे नीचे का बेस पोर्शन, हाँ इसको क्या कहा गया है, पेडिसेल। और इसके बाद ये है सीपल, इसके बाद ये पीटल और इधर हो गया कार्पेल और स्टेमेन। ओके, तो आइए हम एक एक करके थोड़ा सा यहाँ जानेंगे, कुछ कुछ लिखा हुआ है। तो फर्स्ट में देखिए स्टिग्मा के बारे में कहा गया है। Stigma, the stigma receives the pollen grains which germinate on it. तो स्टिग्मा का क्या काम है ना, पोलन ग्रेन को रिसीव करना, प्राप्त करना। Each pollen grain grows into a tube. तो ये आप देख रहे हैं, each pollen grain grows into a tube call the pollen tube. ये पोलन ट्यूब बना लेते हैं। Okay, the transfer of pollen grain from anther to a stigma is called pollination. देखिए अभी हम ऊपर में देखे थे कि पॉलिनेशन क्या होता है, तो यहाँ पे ना पॉलिनेशन का अपना डेफिनेशन मिल जाता है हम लोग को। हम लोग क्या लिखेंगे पॉलिनेशन के बारे में, the transfer of pollen grains from anther to stigma is called pollination. Okay, तो ये था पॉलिनेशन का definition. Pollen tube grows through the style to reach the ovary. और ये जो पोलन ट्यूब है ये किससे होके पास कर रहा है ना, ये पास कर रहा है स्टाइल से होकर के। Okay, pollen tube grows through the style to reach the ovary, ovary तक पहुंच रहा है। ये देखिए हम यहाँ पे देख सकते हैं ओवरी, और ये हमारा क्या है ना स्टाइल, स्टाइल से होते हुए है ना ये पोलन ट्यूब ये यहाँ तक पहुँच गया ओवरी तक। ओके, तो ये तो हम बिल्कुल समझ गए। नेक्स्ट है ovary bears a small ball like structures called ovules. देखिए ओव्यूल्स है कहाँ पे, तो ओवरी में। आप यहाँ पे देख सकते हैं ना, ये ओव्यूल्स हमको दिखाया गया है, हाँ ओव्यूल्स यहाँ पे। ओके, तो ओव्यूल्स भी देख रहे हैं और ओवरी भी हमको दिखाया गया यहाँ पर।
The pollen grains fuse with ovules, ये जो पोलन ग्रेन्स हैं वो किसके साथ मिलते हैं? फ्यूज करना मतलब मिक्स, मिल जाना। Okay, the pollen grains fuse with ovules to form seeds. और ये जो पोलन ग्रेन है ये किसके साथ मिल रहे हैं? ओव्यूल्स के साथ मिल रहे हैं और क्या बना रहे हैं? सीड्स बना रहे हैं। तो ये हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के सीड्स कैसे बना, तो पोलन ग्रेन और ओव्यूल्स आपस में फ्यूज किए तो क्या बना? सीड बना। आइए नेक्स्ट है हमारे पास पेडिसल, और ये क्या है? It is a small stalk that attaches single flowers to the inflorescence और क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स। ओके, तो ये स्टॉक आप स्टॉक है, है ना, ये जो पेडिसल है आप कह सकते हैं कि जिसके ऊपर टिका होता है फ्लावर उसको हम कह रहे हैं पेडिसल। तो it is a small stalk that attaches single flower, एक सिंगल फ्लावर को जोड़ता है टू द फ्लोरेसेंस और क्लस्टर ऑफ फ्लावर्स। तो फ्लावर्स को uh, आपस में जोड़ के रखा जाता है। Okay, the pedicel helps to support the flower and put it in its position. उसको अपने पोजीशन में बना के रखता है, फ्लावर को अपने पोजीशन में बनाए रखता है। कौन? पेडिसल। आप कह सकते हैं कि इसको एक सपोर्ट दे रहा है। ओके, सपोर्ट दे रहा है किसको? फ्लावर को। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं नीचे दिखाया गया है पेडिसल। हम्म, पेडिसल का आप देखिए ये, ये जो लोअर पार्ट है यही है पेडिसल। इसके ऊपर क्या है ना, फ्लावर टिका हुआ होता है। ओके, उसी पे हेल्प से, उसके हेल्प से वो रहता है। अब यहाँ पे आ गया functions of flowers. Okay, flower का क्या क्या फंक्शंस हैं। तो फर्स्ट है it is the organ of reproduction in plants. Okay, plants में ये रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक-, रिप्रोडक्शन का ऑर्गन है, जिस आप कह रहे हैं ना रिप्रोडक्टिव पार्ट। ओके, तो ये रिप्रोडक्टिव पार्ट हुआ फ्लावर किसका? प्लांट का। And it grows into the fruits and seeds. और ये धीरे धीरे ना किसमें बदल जाता है? फ्रूट्स में और सीड्स में कन्वर्ट होता है। कौन? फ्लावर। अब आगे है flowering plants are grown in houses. Flowering plants are grown in houses, gardens, parks and road sides of for their brilliant colour. उसके ब्रिलियंट कलर के लिए हम उसको अलग-अलग प्लेसेस पे ग्रो करते हैं। Beautiful shapes and fragrance. Okay, उसमें उसके शेप्स होते हैं अट्रैक्टिव, उसमें फ्रेगरेंस जो है सेंटेड, इसके कारण हम उसको अलग-अलग जगह पे ग्रो करते हैं। Flowers of, flowers of, uh, some plants are also used for interior decoration. Decoration purpose मतलब सजावटी के काम में। ओके, डेकोरेशन मतलब क्या हो रहा है ना, सजावटी का काम, अट्रैक्टिव लुक देने के लिए, है ना। हम किसका यूज करते हैं? फ्लावर्स का यूज करते हैं अट्रैक्टिव लुक देने के लिए। गेट्स हो गया या फिर कहीं और, अ, प्लेसेस हो गए जिसको अट्रैक्टिव बनाना है, वहाँ पे हम फ्लावर्स का यूज करते हैं for decoration purpose. Even some non flowering plants are ऑर्नामेंटल। कुछ कुछ ऐसे फ्लावर्स है, नॉन फ्लावरिंग Plants है जिसका यूज हो रहा है डेकोरेशन के लिए। ओके, ऑर्नामेंटल कहने का मतलब हो रहा है कि डेकोरेटिव पर्पस के लिए यूज किया जाता है। तो ये तो थे फ्लावर्स के यूजेज। अब यहाँ पे देखिए सी और डी भी हमको दिया गया फ्लावर्स का यूजेज के बारे में। फ्लावर्स यील्ड्स परफ्यूम्स और सेंट्स। ओके, तो फ्लावर्स से क्या बनता है? परफ्यूम्स बनते हैं और सेंट्स, सेंट बनते हैं। सेंट आप समझ रहे हैं, सेंटेड होना। ओके, परफ्यूम है। Some of the common perfumed flower are rose, jasmine, है ना, क्योरा एंड लेवेंडर। तो ये फ्लावर्स के नेम हो गए जिससे क्या बनता है ना, परफ्यूम्स बनता है। तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे सकता है कि ऐसे फ्लावर्स के नाम बताइए जिससे सेंट बनाया जाता है, यानी परफ्यूम्स। तो हम लिख सकते हैं रोज, जस्मीन, क्यूरा, ओके, और लेवेंडर्स। नेक्स्ट हमारे पास क्लोव्स। नेक्स्ट फंक्शन किसका? फ्लावर का। तो क्लोव्स के बारे में बात किया गया है। Cloves so often used as a spice. Spice मतलब मसाला, आप समझ रहे हैं। एंड इन मेडिसिन्स, और दवाई के रूप में यूज होता है। कौन सा? Cloves. Are the dried flower, ये ड्राइड फ्लावर है। क्लोव्स क्या है ना, dried flower, dried flower, dried flower buds of the clove plant. तो क्लोव प्लांट से है ना, क्लोव का जो बर्ड है, है ना, ड्राइड करके उसको स्टोर किया जाता है और उसका यूज किया जाता है किसके रूप में? तो मेडिसिन्स के रूप में और स्पाइसेस यानी मसाले के रूप में। यहाँ पे हमको दिखाया गया है कुछ फ्लावर्स, है ना, ये हम देख रहे हैं ना जस्मीन। ओके, जस्मीन से क्या बनाया गया है? परफ्यूम बनाया गया है। ओके, और इधर है हमारे पास आ, लोशन बनाया गया, अर अर्निका है ना, arnica helps to cure wounds, है ना, घाव को ठीक करने के लिए है ना, अर्निका से लोशन बनाया जाता है। ओके, बॉडी लोशन जिसको आप कह सकते हैं वो, ताकि उससे डिजीज को ठीक किया जा सकता है। तो ये तो था अपना फ्लावर्स के पार्ट्स और उसके फंक्शंस। अब आगे हमारे पास है the seeds, the seed. Okay, आइए इसको देखेंगे और फिर फ्रूट को भी देख लेंगे। A seed is a small hard structure that contains a baby plant. तो सीड क्या है ना, हार्ड Structure है। कैसा Structure है? हार्ड Structure है। और ये क्या रखता है अपने में? बेबी प्लांट को रखता है। It also has, it also has stored food for its growth. और जो सीड होता है ना, उसमें फूड स्टोर्ड होता है। तो फूड जो स्टोर्ड होता है वो किसके लिए? तो बेबी प्लांट के लिए, उसको ग्रो कराने के लिए। When the seed finds moist soil, it germinates and gives rise to a young plant called seedling. तो सीड जब उसको, सीड को जब मिलता है प्रॉपर कंडीशन, हाँ, तो वो क्या होता है ना, जर्मिनेट करता है। जर्मिनेट करना मीन्स वहाँ से बेबी प्लांट निकलना। ओके, सीड से जो बेबी प्लांट निकलता है उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं ना, जर्मिनेशन कहते हैं। तो जर्मिनेट किया, अब यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया हम लोग को पिक्चर के हेल्प से कि सीड है ना कैसे जर्मिनेट कर रहा है। नेक्स्ट है This then grows into a full grown plant. फिर ये धीरे धीरे ना पूरे प्लांट का रूप ले लेता है। And produces flowers and fruits. और फिर Plants जब डेवलप हो गया तो उसके बाद उसमें क्या निकलेगा, फ्लावर्स और फ्रूट्स निकलेंगे। तो यहाँ पे देखिए स्टेजेस दिखाया गया, स्टेजेस ऑफ जर्मिनेशन। तो पहले ना सीड को कहाँ पे हम लोग रखते हैं ना, सॉइल के अंदर, है ना। उसके बाद वहाँ से डेवलप होता है बेबी प्लांट, और ये बेबी प्लांट उसके बाद इसमें देखिए ये नीचे जो ग्रो कर रहा है that is the root system, और ये हमारा क्या हो गया ना, शूट सिस्टम। तो शूट सिस्टम है ना सॉइल के ऊपर होता है और रूट सिस्टम सॉइल के नीचे होता है। एक अपवर्ड ग्रो करता है, दूसरा डाउनवर्ड ग्रो करता है। तो ये तो ये हो गया हमारा germ stages of germination of seed. फिर आता है सीड का क्या-क्या फंक्शन है। तो फंक्शंस ऑफ सीड्स, इसमें हम लोग देख लें कि पहला है the seeds protect the baby plants contain in them. तो सीड का पहला काम है बेबी प्लांट को प्रोटेक्ट करके रखना। They also provide nourishment for their growth and development, और उसके ग्रोथ के लिए है ना फूड स्टोर करके भी रखता है। नेक्स्ट है the seed dispersal helps in the distribution of the species, species of plants and their better growth. तो जो स्पीसीज है किसका, Plants का, उसका डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। डिस्ट्रीब्यूशन होने का मतलब एक जगह से दूसरे जगह तक फैलना, और ये कैसे हो रहा है, सीड डिस्पर्सल के हेल्प से होता है। तो ये हो गया इसका सीड का फंक्शन कि सीड, अ, जब डिस्पर्स करते हैं तो एक जगह से दूसरे जगह प्लांट का जो स्पीसीज है वो डेवलप हो जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे द फ्रूट, जो कि लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे वीडियो को कर लेंगे स्टॉप। तो आइए हम लोग देख लें। आफ्टर पॉलिनेशन, जब पॉलिनेशन हो जाता है, okay, and fertilization, the ovary grows into a fruit. जो ओवरी है वो किसमें ग्रो करता है ना, वो ग्रो करता है फ्रूट के रूप में, यानी फ्रूट का रूप ले लेता है कौन, ओवरी। ओके, तो ओवरी किसमें कन्वर्ट हो रहा है ना, फ्रूट में कन्वर्ट हो रहा है। ये हम लोग को यहाँ पे जानना चाहिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है। Next, a fruit is defined as a mature और राइपेंड ओवरी। तो जो ओवरी है वो मैच्योर हो गया है, उसको हम क्या कहेंगे ना, फ्रूट कहेंगे। तो यहाँ से फ्रूट का हमको डेफिनेशन मिल जा रहा है, एक सेंटेंस में हमको डेफिनेशन मिल जा रहा है फ्रूट का कि फ्रूट क्या है। तो a fruit is defined as a mature और राइपेंड ओवरी। चलिए यहाँ पे हम देख सकते हैं राइट साइड दिखाया गया पपाया को, है ना, जो कि एक फ्रूट है। अब आइए फ्रूट के फंक्शंस को हम लोग देख लेते हैं। फंक्शंस ऑफ अ फ्रूट, ये पहला फंक्शन है it protects the seed against injury and other unfavourable climatic conditions. तो अनफेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशंस में, अ, सीड को प्रोटेक्शन कौन दे रहा होता है ना, प्रोटेक्शन मतलब बचा के रखना, है ना, कौन, फ्रूट्स। तो फ्रूट्स का पहला काम हो गया सीड को प्रोटेक्ट करके रखना।
दूसरा है it helps in the dispersal of seeds. Seeds को डिस्पर्स करने में हेल्प करता है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करता है। It stores food material as in the case of tomato, apple and mango. ये फूड को भी स्टोर करके रखता है। ओके, तो फूड स्टोर करके रख रहा है कौन? मेरा फ्रूट। अब नेक्स्ट है fruits are the edible part of a plant, और ये प्लांट का एडिबल पार्ट भी है कौन? फ्रूट। तो ये तो हो गए कुछ कुछ फंक्शन। तो मेनली हम ये देख लें कि ये डिस्पर्सल ऑफ सीड, और दूसरा सीड को प्रोटेक्ट करके रखना, और तीसरा storage of the food. Okay, और ये एडिबल पार्ट है, तो हम इसको लर्न कर लेंगे। यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ना, दिखाया गया है टोमेटो है ना, एप्पल और ये मैंगो। ये क्या कर रहा है ना, स्टोर कर रहा है। क्या स्टोर कर रहा है ना, फूड को स्टोर करके रखता है। चलिए यहाँ तो हम लोग कंप्लीट कर लिए। इसके बाद कीवर्ड्स है। तो I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.